करोना वाइरस का संकर्मन और उसके आंकडे जो हैं वो देश में और ना बढ़ें उसके मद्दे नजर पूरा देश 21 दिन के लिए लोकडाउन है और ऐसे में लोकडाउन के चलते लोगों को राशन की या फिर खाने पीने की समगरी की किसी तरह की भी कमी ना है उसको लेकर माजिक संस्था हैं वो लगातार प्रयास कर रही है आई के जर फांडेशन की तरफ से आज अंबाला सीटी के कई गरीब परिवारों को जो जुरुत मन परिवार हैं उनको राशन वित्रन का जो कारेकरा में वो आज से शुरू किया जा रहा है आप देख सकते हैं कि एक पिं पूरी बस है वो राशन के साथ भरी गई है इसका मतलब जो तयारी है वो यहाँ पर पूरी तरह से जो समाजिक संस्था हैं अंबाला का प्रशाशन उनकी तरफ से की जा रही है कि कोई भी परिवार भूखा नास होए ऐसी जो घड़ी है इस समय संकट की घड़ी जो देश म में आई हुई है इसमें किसी की भी जो हालत है जो भूख के करन ना बिगड़े तो उसका पूरा ध्यान रखा जा रहा है आई के जे की प्रेजडेंट राधी का चीमा यहां पर है उनकी तरफ से लगातार यह प्रयास किया रहा है उनसे बाचित कर लेते हैं मैं राशन वित और इसमें हम बताना चाहेंगे कि हमने एक-एक मतलिब की परिवार में 55 सद्दूस्यों को लिया है जिसमें 200 परिवार को जोड़ा है और 1000 लोगों को लगभग 1000 लोगों को एक हफते का राशन दिया जा रहा है जिस पैकेट में पांच किलो आटा, 2 किलो चीनी, 2 किलो राइ इसका प्रोसेस कितने दिन के लिए चलेगा या कुछ प्लैंड है या फिर आज के लिए किया जाए है अभी तो हमने आज एक हजार लोगों का ही विवस्ता की है बट हमारा परियास और हमारा जो फांडेशन है हमारे जो सहयोगी है वो लगातार इस बारे के वह पर सोच रहे हैं जहां पर भी जरूर तो हम जरूर परिशाशन का सहयोग देंगे और इंडिविज्वल खुद भी कर रहे हैं तो फिल्हाल जो ये राशेन वो एक हजार परिवारों तक पहुंचाया जाएगाए 1जार परिवारों की मदिद की जाएगी तो ऐसे में अन्ने जो धर्मिक सस्थाएं हैं या फिर अन्ने जो समाजिक सस्थाएं कि अगर किसी को किसी भी प्रकार की जुरूरत है वो यहां से जुरूर पूरी कही जाएगी आगे की तस्वीरें भी दिखाएंगे आपको बने रही है मारे साथ नमस्कार दोस्तों अमबाला ब्रेकिंग नियूज में आपका स्वागत है और एक खबर जो हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं ये आपके लिए बहुत जरूरी है और खास तोर पे उन लोगों के लिए जो समाज सेवा में जुटे हुए हैं बकैदा इस आपदा के दोरान लोगों के अंदर समाज सेवा का जो जज़बा है वो दिखाई दे रहा है लोग जो खादे समगरी है वो उन लोगों तक पहुंचा रहे हैं जिने इनकी जरूरत है लेकिन फिर भी देखा ये जा रहा है कि एंजियो जो हैं वो अपने अपने स्तर पर खादे समगरी भेज रहे हैं सरकार अपने स्तर पर खादे समगरी जो है वो लोगों को भेज रही है तो ऐसा ना हो कि जिन लोगों को इसकी वास्तव में जरूरत है वो इससे अचूती रह जाएं तो बकैदा उपायुक तंबाला जो हैं वो हमारे साथ हैं बकैदा स्तर के उपर जो है सरकार की तरफ से ये खादे समगरी भेज रहे हैं एंजियोस जो है वो जुटे हुए है पॉलिटिकल पार्टिस जो है वो भी जुटी हुई है तो ऐसा ना हो कि जो सही महने में जिनको जुरूरत है वो इससे उचूते रह जाए या कुछ ऐसे भी परिवा पहुंचा रहे हैं जिस एरिया में पहुंचा रहे हैं जिन व्यक्तियों का पहुंचा रहे हैं उनके लिस्ट बनाए और परसासन से मिलकर के ही उनके पास दें ताकि किसी के बास डबल ना पहुंचे और कोई व्यक्ति से महरूम ना रह जाए जो हमने पिंक बसीज चलाई ह उनके roots बना दिये गए हैं और किस time पे वो बस कहां पहुंचेगी ऐसा उसमें नियत कर दिया गया है और सभी गाओं को पहले से पता होगा कि ये बस कल इस वक्त यहां पे आएगी वो अपने जुरूरत की चीजें वहां से ले सकते हैं और दोबारा मैं सभी NGO से अपील करूँ होँगा कि अपने डियोल के direct करने की बजाए वह है परसासन से सेयोग करें और जो हमने एक format बनाया है एक packet बनाया है जिसके अंदर पांस किलो आटा, पांस किलो चावल, दो किलो दाल, दो किलो चिनी, आदा किलो चाई पती, धाइसो ग्राम हल्दी, आदा किलो नमक, ये एक packet में बनाया है, इसी format में सभी packet बनाये, ये एक हफते के लिए, चार वेक्तियों के परिवार के लिए, सफिसेंट रासन रहेगा, अगर ये ऐसी पैक्ट फॉर्म में आएंगे, तो जो हमने identify किया है, और डेलियूस लिस्ट में add हो रहे हैं हमारे, जिनको रासन की जरू राजिब सी बात है कि अगर एंजियोस जो हैं और पॉलिटिकल जो पार्टीज हैं वो अपने अपने स्तर पर राशन बांटेंगे, तो हो सकता है, कुछ ऐसे लोग भी हो जो सभी जगा से जो है वो राशन ले ले और ऐसे में जिन लोगों को इसकी वास्टिक्ट में जो ज परशासन नहीं पहुंचा हम उमीद करते हैं कि जो एंजियोस हमारी इस खबर को देखेंगे और आम लोग आम जो पब्लिक हैं वो इस खबर को जैदा से जैदा शेयर करें ताकि लोगों तक ये जानकारी पहुंचे कि उन्हें जो समास सिवा का ये काम करना है वो परशासन से मिलकर करना है और इससे उन्हें भी फायदा है परशासन को भी पता लगेगा कि कौन लोग जो है वो इस मुसिबत की घड़ी में परशासन के साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़े हैं आप जोड़े लिए हमारे साथ फेस्बुक पेज अंबाला ब्रेकिंग निउस पर हम आ बाला की अप्डेर्ट देते रहेंगे